सो हेलो एवरीवन, बस एक मिनट के अंदर सेशन स्टार्ट कर रहे हैं, एक मिनट भी नहीं, विद इन फिफ्टीन सेकेंड। कभी कभी हो जाता, थोड़ा सा भाग दौड़ हो जाता है। खैर वैसे भी सो कैमरा रेडी। अब रात के समय सारा काम खुद ही करना है। हम्म, all set, so we are good to go. चलिए जी, सो हेलो एंड नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं tansukh paliwal और डेली क़ानूनी अपडेट की सीरीज के अंदर आप सभी का एनर्जेटिक स्वागत है। देखिए जी, ऐसा है कि आज का जो सीरियल मैं आपके लिए लेकर आया हूं, सीरियल ही कहूंगा क्योंकि आज बहुत मजा आने वाला है, सीरियसली मजा आएगा। अगले 20 से 25 मिनट, 30 मिनट भी हो सकते हैं, लेकिन ओवरऑल आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ठीक है जी, <clears throat> बी रेडी। आज वैसे तो कई सारे टॉपिक हैं, लेकिन मोटा मोटी कुछ ऐसे बिंदु भी आएंगे जो आपकी वकालत के लिए बहुत जरूरी है। अगर आप सोच रहे हो कि किसी वकील के साथ जुड़ना है, या अगर आपने मान लीजिए किसी के साथ में कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है और सामने वाला व्यक्ति उस कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ रहा है और आप उसके खिलाफ सिविल नहीं, आप उसके खिलाफ क्रिमिनल मामला दर्ज करवाना चाहते हो, तो वो मामला दर्ज कराने से पहले इस वीडियो को पूरा देख लेना। या फिर आप एक पार्टी हो और सामने वाले व्यक्ति ने क्या किया, सामने वाले व्यक्ति ने आपकी सिविल लायबिलिटी के लिए आपके खिलाफ क्रिमिनल केस दर्ज करवा दिया, तो आपको क्या करना चाहिए उसके लिए ये वीडियो देख लेना है। और अगर आप एक वकील हो और आपके पास कोई क्लाइंट आया है जो अपने दुख के पहाड़ आपके सामने रखकर कह रहा है वकील साहब बचा लो, तो कैसे बचाना है उसके लिए आज का वीडियो देख लीजिए। चलो भाई, बहुत हो गया सस्पेंस, सीधे मुद्दे पर आते हैं वन बाय वन। तो आज के साथ आज जो हमारी अलग अलग खबरें हैं तो उसमें एक तो सिविल क्रिमिनल का मामला मेन रहेगा, साइबर धोखाधड़ी को लेकर एक नया इनिशिएटिव आपको बताने वाला हूं जो हर कैंडिडेट को जानना चाहिए, और इसके अलावा प्यार और कोर्ट, भैया ये तो केस ही अलग लेवल का है, ठीक है। प्यार में सो मुश्किलें हैं, प्यार मत करना, और अगर कोर्ट के अंदर चले गए तो फिर इकरार मत करना, है ना। चलिए, और फिर माँ का नाम, अब माँ का नाम किस तरीके से क़ानूनी अपडेट में आ रखा है, आइए चेक करते हैं। सबसे पहले देखो, शायद आप लोग इनमें से कुछ लोग जानते होंगे कि ये महाराष्ट्र के ऑनरेबल सीएम है एकनाथ शिंदे।
तो महाराष्ट्र के ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने अभी एक नया नियम लागू करवा दिया है महाराष्ट्र के अंदर। और अगर आप महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं या महाराष्ट्र के किसी भी व्यक्ति से आपका किसी भी तरीके का कोई भी नाता है तो ये न्यूज जरा सुन लीजिएगा। और वो ये है कि अब महाराष्ट्र के किसी भी व्यक्ति का नाम जो है ना, तो उसके नाम का first name it must be followed by the first name of his और her mother, thereafter the first name of his और हर फादर। मतलब अब नाम के साथ माताजी और पिताजी का नाम ऑटोमेटिकली शामिल हो जाएगा और माताजी का नाम पहले आएगा, माताजी का नाम पहले, जैसे राधे कृष्ण तो माता पिताजी ऐसे करके नाम है जो आने वाला है। तो ये एक नया ऑफिशियल गजट नोटिफिकेशन डाला है, किसके अकॉर्डिंग? हमारे महाराष्ट्र के ऑनरेबल सीएम के द्वारा। तो as per the order an applicant first name must be followed by the mother's first name and then the father's first name. मान लीजिए कि ए और बी, ए फादर है और बी मदर है, ए कौन है? एफ फॉर फादर और बी कौन है? एम फॉर मदर। इनके दोनों की शादी से बच्चा पैदा हुआ सी। तो अब सी का नाम कुछ इस तरीके से होगा, उस सी को हम सी बी ए बोलेंगे। क्या बोलेंगे? सी बी ए बोला जाएगा। फर्स्ट नेम कहां पर है ये? महाराष्ट्र के अंदर। अब इसके कई सारे फायदे हैं, कई सारे इस तरह से क्या होंगे, फायदे हैं जो होंगे, है ना। तो फायदे के तहत पहला फायदा कि हमेशा वो अपनी आइडेंटिटी को छुपा ही नहीं सकता, आइडेंटिटी को छुपा ही नहीं सकता दूर दूर तक, ठीक है। तो ये एक पहला फायदा होगा। और क्या क्या फायदे हो सकते हैं वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि अगर नाम के साथ माताजी का और पिताजी का नाम जुड़ जाता है, पहले पिता का नाम तो लिखा जाता था, जैसे कुंदन गणपतलाल अवस्थी, ये तो पहले लिखा जाता था, लेकिन अब क्या लिखा जाएगा? कुंदन कौशल्या गणपत अवस्थी। अभी एक नया नाम है जो वहां पर आ चुका है और इस तरीके से उनको संबोधित किया जाएगा। और लास्ट में जो भी उनका सरनेम है, एंड में उसका सरनेम है जो आ जाएगा। जैसे कुंदन लड़के का नाम है, उसके पिता का नाम गणपतलाल, माता का नाम कौशल्या और उसकी जाति है अवस्थी। तो कैसे लिखा जाएगा? Kundan Kaushalya Ganpatlal Awasthi, that will be the name. सोचो शादी के कार्ड पे क्या नाम लिखा रह जाएगा कि इधर लड़की है निकिता, निकिता संग कुंदन कौशल्या गणपतलाल अवस्थी। निकिता डर जाएगी, मेरी शादी एक से हो रही है या अनेक से हो रही है। खैर जो भी है, विद ड्यू रेस्पेक्ट, हाँ आप इसको सिर्फ एक हल्के अंदाज में लीजिएगा, लेकिन यस अब जो है ये बात, और ये एक पॉजिटिव <clears throat> अपने आप में सिग्नल भी है और वी आर रेस्पेक्टिंग इट।
चलो भाई, तो इसलिए आज के बाद हमको इस बात को क्या करना है, ध्यान है जो रखना है। <clears throat> ये पोज इनका बड़ा शानदार है, नहीं एकदम ऐसे करके यस कमान आ जाओ मेरे महाराष्ट्र के भाई और बहनों, इस तरीके से। चलो भाई, ये तो नहीं पहली खबर जो महाराष्ट्र राज्य पर लागू हो रही है, लेकिन महाराष्ट्र राज्य का नागरिक पूरे भारत में क्या कर रहा है आज के टाइम में, व्यापार है जो कर रहा है, तो आपको इस बात को क्या करना है, ध्यान है जो रखना है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर अपन नेक्स्ट पॉइंट। <clears throat> अगला जो बिंदु, अरे ये क्या आ गया, ये बिंदु बड़ा खतरनाक है। आप लोग सब लोगों ने तारक मेहता का उल्टा चश्मा देख रखा है। देखो मैं आपके सामने एंटरटेनमेंट करने तो नहीं आया हूं, ये बात होता है, और अगर ये खबर मैं लाया हूं तो उसके पीछे कुछ न कुछ जरूरी चीज है। क्या होता है, कई बार इंसान जिस चीज में इंटरेस्ट देखता है ना, और अगर उस चीज को वो अपने नॉलेज से जोड़ दे तो हमेशा लंबे समय तक याद रह जाती है। ठीक है, <clears throat> दो कहावत है, गुरु गुड़ रह गए चेला शक्कर बन गए। सुनिए आप लोगों ने, वेरी गुड। बेटा सॉरी बाप नंबरी तो बेटा दस नंबरी, ये सुना है आप लोगों ने, ये भी सुना है, वेरी गुड। अब सुनो हुआ क्या, जेठालाल पता नहीं कितने सालों से बबीता जी पे ट्राई कर रहा था, दाल गली कि नहीं गली वो तो नहीं पता, लेकिन अब कुछ ऐसा हुआ है कि उसके बाद जेठालाल की जो दाल है वो नहीं गलने वाली। हुआ ये है कि ये जो बबीता जी है उर्फ मुनमुन दत्ता जी जो है, वो रियल स्क्रीन में जो मतलब स्क्रीन ऑन स्क्रीन तो है वो जेठालाल के साथ हो सकता है केमिस्ट्री सेट कर रहे हो, लेकिन रियल लाइफ में उन्होंने जेठालाल के बेटे का किरदार निभाने वाले बंदे से क्या कर दिया, शादी वादी कर दिया, अंगूठी वंगूठी है जो पहना दी। इन शॉर्ट प्यार पे कंट्रोल नहीं होता। अच्छा वो बात अलग है कि ये जो छुटकुट लाल है ये नौ साल छोटे हैं, ये कितने हैं, नौ साल छोटे हैं, है ना। बट क्या करें, ऐसा खतरनाक हो गया। अब जेठालाल जो है पता नहीं कहाँ है। अब जरा समझिएगा, अब जरा समझिएगा कि मैं ये इमेज आपके सामने क्यों लाया हूं, है ना। वो इसलिए लाया हूं क्योंकि हाल ही में, ध्यान से सुनिएगा, इधर देख लो, हाल ही में एक मामला ऐसा आया, वो भी ऑनरेबल हाई कोर्ट के सामने, ऑनरेबल हाई कोर्ट के सामने कि हाई कोर्ट ने मजबूर होकर हाथ झटक लिए। क्या था मामला जानना चाहते हो? लीगल अपडेट कानूनी सेंस से बताने वाला हूं। तो खैर ये तो सभी कॉमेडी की बात है, यहां पर मेन मामला है ये। हुआ क्या था जरा ऑब्जर्व कीजिएगा। <clears throat> हमारे जो आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट है, आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट में ऑनरेबल जस्टिस है Venkat Jyotirmay ji. Andhra Pradesh high court honourable justice Venkatesh Jyotirmay, तो उनके सामने एक मामला, देखो दो मामले में एक साथ आपको बताऊंगा, इस मामले पर बाद में बात करेंगे, पहले इस पॉइंट से कनेक्ट है जो करते हैं। तो अमरावती के अंदर एक पॉक्सो एक्ट का मामला आया और मामला यह था कि एक 21 साल का युवक, कितना, 21 साल का, 21 इयर्स। अब 21 इयर्स के युवक ने एक 16 साल की भोली कन्या के साथ में प्रेम प्रसंग कर लिया।
प्यार हो गया दोनों को एक दूसरे से, दोनों को हुआ, वन साइडेड नहीं था। 21 इयर्स के युवक को भी था तो 16 साल की युवती को भी था। अब उस 16 साल की भोली कन्या के पिताजी को पता चला कि भाई ऐसा ऐसा मामला है, तो उन्होंने अपनी बेटी को तो लगाई डांट, ठीक है, डांट लगाया, फटकार लगाया, और क्या कर दिया, बोला कि घर में है जो बैठा देना। सर फेक न्यूज है सर, ये ये जो न्यूज है वो वास्तविक है, इससे पहले वाली फेक हो तो भी हमें फर्क नहीं पड़ता। Now understand क्या था। तो इस तरह से 21, और ये बहुत हो रहा है, ये बहुत कॉमन सी बात है जो हो रही है आज के समय में। मेरे ख्याल से ऐसा टाइम भी आएगा जब जो मैच्योरिटी की एज है उसको कम किया जाएगा। आजकल के बच्चे 15 साल में ही मैच्योर हो जाते हैं, आप देख लीजिएगा, आप ट्राई करना, आजकल के बच्चे 15 साल में क्या हो जाते हैं, मैच्योर हो जाते हैं। उनको उस समय भी 21 साल, 22 साल, 24 साल के लोगों से भी ज्यादा जानकारी है जो होती है, है ना। <clears throat> तो समझिएगा, हुआ ये कि 21 साल का लड़का जिसने जो है 16 साल की भोली कन्या के साथ में प्रेम प्रसंग हुआ, मामला इतना आगे बढ़ गया कि जो लड़की के फादर मदर थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है उस लड़के के खिलाफ पॉक्सो कानून की धाराएं लगाई। पॉक्सो कानून का मामला उसके खिलाफ दर्ज किया। उसने कहा भाई हमारी इस तरीके से बेटी 16 साल की है, बहला के फुसला के वगैरह वगैरह, ये जो चीज़ है जो इस तरह की। अब समझिएगा, तो पॉक्सो एक्ट के केस की सुनवाई के दौरान आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट ने कहा कि किशोरों के प्रेम को अदालतें नियंत्रित नहीं कर सकती। भैया आप ये सोच रहे हो कि इस तरह का कोई भी मामला आ जाए कोर्ट में लेके चले जाओ और लड़के को पॉक्सो एक्ट में ताउम्र कैद करवा लो, क्यों भाई? सिर्फ लड़का जिम्मेदार है, लड़की जिम्मेदार नहीं है। 16 साल की है, इसका मतलब उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है वगैरह वगैरह। तो यहां पर कंसेंट का मामला है जो बन रहा है। तो उन्होंने ये कहा कि ऐसे मामलों में जमानत देने में जजेस को काफी सावधानी बरतनी चाहिए। पुलिस ने एक लड़की के परिवार की शिकायत पर युवक के खिलाफ पॉक्सो समेत कई धाराओं के तहत केस दर्ज किया। युवक को गिरफ्तार कर लिया गया और उसने जमानत के लिए हाईकोर्ट का दरवाजा नॉक किया और कोर्ट ने सुनवाई के दौरान पाया कि लड़की जो कि 16 साल की है वो भी युवक से क्या करती है, प्रेम है जो करती है। तो लड़की के परिवार को प्रेम संबंध का पता चला, सो एंड सो मामला बढ़ा। बाद में दोनों ने मंदिर में शादी कर ली। अभियोजन पक्ष का आरोप है कि शादी के बाद लड़की के साथ में यौन हिंसा है जो की गई और लड़की ने नौवीं के बाद स्कूल छोड़ दिया था, सो एंड सो इस तरीके से। अब वो लड़का जेल की सजा काट रहा है, लड़के को बेल मिलनी चाहिए कि या नहीं मिलनी चाहिए। देखो यहां पे ना कई बार कानून नहीं, कुछ नहीं कर सकता, कानून जो है वो कुछ नहीं कर सकता। ये बात सही है कि एक समय से पहले, देखो एक समय से पहले अगर आप किसी भी बंधन में बंध रहे हो तो गलत हो जाता है, और खासकर 18 से पहले तो ये बिल्कुल ही नाजायज हो जाना चाहिए। लेकिन कोर्ट कह रहा है कि भैया यार अब ये जो लव बर्ड्स आजकल पैदा होते जा रहे हैं हम इनको कैसे रोक सकते हैं, है नहीं? अब इनको आप कहीं भी रोक लो, रुकने वाला तो है नहीं। पहले एक फरवरी का महीना हुआ करता था, आजकल तो सारे महीने ही वैसे के वैसे। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर कोर्ट ने उस लड़के को बेल दे के वरी किया कि भाई सिर्फ इस आधार पे ऐसे नहीं कर सकते, सिर्फ इस आधार पे ऐसे नहीं किया जा सकता और बेल देने से मना है जो नहीं किया जा सकता। तो ये मामला।
अब ये तो एक एंगल, और ये बताइए बहुत कॉमन है, मैं आपको बता रहा हूं बहुत कॉमन सा होता चला जा रहा है, ठीक है। एक सेकंड मामला और सुनो, वो भी बड़ा खतरनाक है। तो ये जो न्यूज है वो भी आपके एक तरीके से बात यही आ रही है कि कुछ मामलों में कोर्ट के हाथ बंधे हुए होते हैं, है ना। अच्छा, अब दूसरी खबर जो वाकई में अपने आप में बड़ी जेन्युइन है जो होती है, कई बार क्या होता है कि ऊपर वाले की कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ हो जाती है, है ना। <clears throat> Calculation में गड़बड़ ये होती है कि मान लीजिए कि ए का शादी कराना था डी से और सी की शादी करवानी थी बी से, ऊपर वाले के सॉफ्टवेयर में कुछ गड़बड़ हो जाती है और उल्टी शादियां हो जाती है। जैसे उल्टी शादी बोले तो ए की बी से हो गई और डी की है जो सी से हो गई। फिर किसी रोज किसी मोड़ पे वो दोनों मिले और जब मिले तो आपस में एक दूसरे की उनकी आंखें जो है इस तरीके से टकरा गई। बी को सी से प्यार हो गया, ए को डी से प्यार हो गया, दोनों ने अभी तक तलाक नहीं लिया है और ये फाइनलाइज कर दिया कि जो हमारा वर्तमान पति है, जो हमारा वर्तमान पत्नी है, उसके साथ हम नहीं रहेंगे। हम किसके साथ में रहेंगे? हम दूसरी पत्नी के, दूसरे वाले की पत्नी के साथ रहेंगे या दूसरे वाले के पति के साथ रहेंगे। समझ में नहीं आया ना? सीधे तौर पे समझा दूं। सीधे तौर पर मामला यह है कि लिविंग स्पाउस होने के बावजूद किसी और के स्पाउस के साथ में लिव इन रिलेशन में रहना, यह मामला है जो सामने आया। लेकिन यहां पर we must respect the honourable justice Renu Agarwal, what a brave person she is. तो उन्होंने कहा, जस्टिस रेणु अग्रवाल है, Pooja Kumari versus state of UP. मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज की क्लास के अंदर दो तीन मुद्दे आएंगे और ये मुद्दे जो है ना, ये मुद्दे वकीलों के पास बहुत ही कॉमन आते हैं और इसके लिए कुछ हद तक कोर्ट भी जिम्मेदार है। देखो ऐसा है, आज की तारीख में शादी पवित्र बंधन है, ठीक है, लेकिन अगर शादी का मामला इस हद तक आगे बढ़ जाए कि एक दूसरे के लिए टॉक्सिक बन जाए वो रिलेशन, तो तलाक से बढ़िया कोई सॉल्यूशन नहीं होता। एटलीस्ट वो अपनी जिंदगी तो जी रहे हैं, वरना पता चला कि एक ने दूसरे को मार दिया और वहीं पे मामला खत्म है, छोड़ गया। इससे बेटर है तो तलाक ले लें। बट हमारा जो सिस्टम है कोर्ट प्रोसीडिंग का, वो सिस्टम इतना मतलब स्लो है कि तलाक मांगा जाता है तीस साल की उम्र में और तलाक दिया जाता है चालीस साल की उम्र में, तब तक बेचारे की जवानी ढल जाती है और फिर, फिर उसको कोई मिलता नहीं है, फिर तलाक देने का भी कोई सेंस नहीं बचा था। तो यहां पर ये लोग क्या करते हैं, फिर शॉर्टकट अपनाते हैं। इधर तलाक की प्रोसीडिंग चल रही होती है और वो उससे पहले ही अपना दूसरा जो लाइफ है वो स्टार्ट कर देते हैं। तो यहां पर इस बात को लेकर जस्टिस रेणु अग्रवाल ने कहा, मामला है Pooja Kumari versus state of UP का। एक टेलीग्राम पे एक चैनल है, उसका आप नाम नोट कर लीजिए, उस चैनल का नाम है linking laws Tansukh sir, linking laws Tansukh sir. उस टेलीग्राम चैनल पे मैं इस जजमेंट की पीडीएफ शेयर करूंगा, इसकी भी पीडीएफ शेयर करूंगा और जो आज की क्लास का सबसे की जजमेंट है उसकी भी पीडीएफ शेयर करूंगा, जो कि वकालत की प्रैक्टिस से है जो जुड़ा हुआ है। ठीक है, अब समझिएगा, क्या होता है, तो जस्टिस रेणु अग्रवाल की पीठ ने विवाहित लिव इन कपल की सुरक्षा याचिका, अब देखो क्या था कि इधर शादी इधर वो लिव इन में रह रहा है, उसने कोर्ट से रिक्वेस्ट की कि साहब हमको सुरक्षा चाहिए, तो कोर्ट ने कहा कि नहीं भाई ये सुरक्षा तुम नहीं दे सकते, न्यायालय इस प्रकार के रिश्ते का समर्थन नहीं कर सकता जो कानून का उल्लंघन है। हिंदू विवाह अधिनियम, हिंदू मैरिज एक्ट के अनुसार यदि किसी व्यक्ति का जीवन साथी जीवित है या तलाक की डिग्री प्राप्त करने से पहले वह किसी अन्य व्यक्ति से शादी नहीं कर सकता। तो ये बात है जो सामने आ रही है, ये मामला है पूजा कुमारी का। तो यहां पर एक तरीके से, यहां पर एक तरीके से एक नियम है जो सेट किया गया है, क्योंकि देखो इस तरह की चीजें बड़ी रेयर आती है। हालांकि हाई कोर्ट का जजमेंट है, कौन सा हाई कोर्ट है यहां पर ये, तो ये है आपके यूपी का इलाहाबाद हाई कोर्ट, और जजमेंट में कोई बिल्कुल लेटेस्ट नहीं है, कुछ दिन पुराना जजमेंट है यहां पर। तो वो इस तरीके से क्या होती है, एप्लीकेबल है जो होती है। Hello sir, this is my first session है in this live class, as I am following all the session. आपको करना ही चाहिए। देखो अगर आप में से जो भी कैंडिडेट पहली क्लास देख रहा है डेली कानूनी अपडेट की, तो अभी तक मैंने पांच एपिसोड और लिए, आप जरूर देखिएगा। हर एपिसोड के अंदर आपको कुछ न कुछ नया मिलेगा। तो ये है हमारी तीसरी खबर। आगे बढ़ते हैं यहां पर, तो इलाहाबाद हाईकोर्ट का ये जजमेंट कहां पे शेयर करूंगा मैं, linking law Tansukh sir Telegram channel के अंदर। अब आ जाते हैं चौथे और मेन मामले के अंदर। ये है सबसे मेरा क्या कहते हैं, इक्के का पत्ता। अब तैयार हो जाओ कुछ सुनने के लिए। तुम्हारी आंखों में आंखें डाल के बात कर रहा हूं, जरा ध्यान से सुनना। मुझे पता है तुम बहुत बड़े इंसान हो, तुम डरा भी सकते हो मेरे को, लेकिन मैं डरूंगा नहीं। ये डायलॉग बड़ा कॉमन है। पता है क्या होता है कि मान लीजिए कभी कोई, सुनना अच्छे से, बड़ी बहुत अच्छी बात बता रहा हूं, कभी कभी अच्छी बातें बताता हूं, बाकी तो मैं बहुत ज्यादा ही बोलता हूं। सुनना, दो व्यक्ति बिजनेस जब करते हैं ना, दो व्यक्ति जब बिजनेस करते हैं तो आप मान के चलो कि उनके बीच में कुछ तर्क वितर्क भी होंगे, कुछ मामला ऐसा भी आएगा, कुछ एंगल पे मैटर जो है वो ऐसे भी होगा जब दोनों के बीच में तनाव उत्पन्न होगा, टेंशन आएगी, एंजाइटी आएगी, सेल्फिशनेस क्रिएट होगी। और या फिर ये भी हो सकता है, या फिर ये भी हो सकता है कि कहीं ना कहीं उनका बिजनेस टूट जाए, वो एक दूसरे के कॉन्ट्रैक्ट को जो है फॉलो नहीं करे। ऐसी ही है एक कहानी। हुआ ये कि एक फर्म ने दूसरी फर्म के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया कि देखो भाई, ये जो हमारी साइकिल है मैन्युफैक्चर, आपको पता है जब साइकिल मैन्युफैक्चर होके आती ना, तो वो कंपनी से पूरे के पूरे एक साथ सिंगल पीस में नहीं आती है, वो अलग-अलग टुकड़ों में है जो आती है, फिर उसको एक जगह पे असेंबल किया जाता है और सेल आउट किया जाता है। मैं मान के चल रहा हूं कि आपको ये पता होगा, और नहीं पता है तो फिर खुद को अपडेट कर लो, ढीले ढालो कितना बहुत बैकवर्ड चल रहे हो, है ना, अपडेट कर लो। तो क्या होता है?
कि साइकिल अलग-अलग पार्ट्स में आती है, उसको असेंबल किया जाता है, फिर उसको सेल आउट किया जाता है, तो ट्रांसपोर्टिंग का एक झंझट रहता है, असेंबलिंग का एक झंझट है जो रहता है। तो मामला कुछ ऐसा ही आया कि एक फर्म ने दूसरी फर्म को कॉन्ट्रैक्ट दिया कि भाई तुमको हम हर साइकिल के 178 रुपीस देंगे। मैं आपको इस केस का भी जजमेंट, 9 पेजेस का जजमेंट है, यहां पर भी दिखाऊंगा और इसकी पीडीएफ मैं आपको linking laws Tansukh sir Telegram group में भी शेयर करूंगा, जहां पे ऑलरेडी 47,000 से भी ज्यादा कैंडिडेट्स, लॉ कैंडिडेट्स, एडवोकेट्स वगैरह जुड़े हुए हैं। तो हुआ ये कि इस तरीके से वहां पे उसको असेंबल करने का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया। उस बंदे ने लगभग लगभग मेरे ख्याल से 35,000 ऐसी कुछ साइकिल असेंबल असेंबल कर दी। बिल बना 1 करोड़ रुपए का। कितना बना? 1 करोड़ का बिल बना ओवरऑल, जितनी भी साइकिल है, ट्रांसपोर्ट का खर्चा, असेंबल करने का खर्चा, सब मिला के। सामने वाली पार्टी ने उसको ओवरऑल सब मिला के, टुकड़े उकड़े मिला के 65 लाख पकड़ा दिए। 65 लाख दिए, बाकी का अमाउंट नहीं दिया। अब मुझे बताओ, यहां पे जिस पार्टी को पैसा नहीं दिया गया उस पार्टी को क्या करना चाहिए था? उस पार्टी को सिविल कोर्ट में जाना चाहिए था और वहां पे मनी रिकवरी का सूट फाइल करना चाहिए था। करेक्ट, यही होना चाहिए था, हाँ या ना? अगर आप लोगों ने एलएलबी नहीं भी की हुई है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इस बात को ऑब्जर्व करने की कोशिश करना। उसे क्या करना चाहिए था? उसे सिविल कोर्ट में जाके मनी रिकवरी का मामला दर्ज कराना चाहिए था, क्योंकि वहां पर बेसिकली जो मैटर बन रहा है वो सिविल कॉज ऑफ एक्शन का एक लीगल शब्द है, जिसको हिंदी में बोला जाता है वाद हेतु, इंग्लिश में बोला जाता है कॉज ऑफ एक्शन। अगर आप किसी वकील साहब से मिलने जाओगे तो आपसे पूछेंगे भाई सिविल केस दर्ज करना चाह रहे हो, कॉज ऑफ एक्शन क्या है? तो वही चीज वहां पर हुई। तो अब ये सिविल सूट फाइल होना था, लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि सामने वाली पार्टी ने सिविल मामला तो दर्ज कराया कराया, साथ ही साथ में धोखाधड़ी चार सौ बीसी, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट 406, ये जो आईपीसी की धाराएं हैं, इसके तहत उसने क्या कर दिया, मामला है जो दर्ज कर दिया। अब ये नए वाले कानून में क्या मेरे पास बीएनएस का सेक्शन स्विचिंग टेबल है क्या? हाँ जी, आपको शायद जानकारी है कि नहीं है, मैंने जो लिंकिंग बेयर एक्ट आप लोगों के लिए लॉन्च किए हैं, दिस वन, तो इस लिंकिंग बेयर एक्ट के तहत मैंने एक नई चीज इनोवेट इनिशिएट की है और वो है लिंकिंग स्विचिंग टेबल। क्या है? स्विचिंग टेबल। इसके अंदर बीएनएस मिसिंग है। सर आप ये क्या उठा रहे हो? अरे और कुछ नहीं उठा रहा यहाँ पे, हाँ ये रहा। I wish कि इसमें बीएनएस मिल जाए। मिल गया, वेरी गुड। तो देखो <clears throat> 406 सेक्शन लगाया गया, जो कि आपके नए कानून में कौन सा वाला सेक्शन है? नए कानून के अंदर 316 सेक्शन में आता है, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट।
420 की धारा लगाई गई जो कि आपके नए वाले कानून में 318, तो 316 और 318 जैसी धाराएं वहां पे लगा दी गई, यानी कि क्रिमिनल केस है जो दर्ज कर दिया गया। जब क्रिमिनल कोई भी केस एक बार दर्ज हो जाता है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, जब भी कोई क्रिमिनल मैटर एक तरीके से दर्ज हो जाता है तो फिर उसको सेट असाइड करने के लिए, उसको निरस्त करने के लिए ऑनरेबल हाई कोर्ट के पास में सीआरपीसी का जो पुराना वाला धारा है 482, कौन सा 482, और नए वाली धारा की बात करें तो 473। नए वाले कानून में कौन सा मामला आ जाएगा आपके सामने, सॉरी नए वाले कानून में 528, 528, पुराने कानून में 482। तो उसके तहत हाईकोर्ट में एक पिटीशन फाइल की जाती है 528 बीएनएसएस के तहत। तो उस नए कानून के तहत 528 या पुराने में 482 पिटीशन फाइल करके उस कंप्लेंट की जो प्रोसीडिंग है, उस क्रिमिनल प्रोसीडिंग को आप क्या करते हो, सेटिस्फाइड करने की कोशिश है जो करवाते हो। तो एक मामला ऐसा ही आया कि इस तरह का सिविल मैटर था, साइकिल असेंबलिंग का कॉन्ट्रैक्ट था, ब्रीच मतलब उसने अपना कॉन्ट्रैक्ट पूरा किया, सामने वाली पार्टी ने पेमेंट नहीं किया, तो जिस पार्टी को पेमेंट नहीं मिला उसने सिविल मैटर भी दर्ज करा दिया, क्रिमिनल मैटर भी दर्ज दर्ज करवा दिया, ठीक है। फिर बाद में जाके दोनों का हो गया सेटलमेंट। अब कानून की प्रॉब्लम यह है कि ये एक बार जब स्टार्ट हो जाता है तो आसानी से खत्म नहीं होता। कोर्ट कचहरी जाना आसान है, या कह सकते हैं जाना तुम्हारे हाथ में है, आना तुम्हारे हाथ में नहीं है। तो उसने फिर क्या किया, उसने फिर क्रिमिनल प्रोसीडिंग सेटलमेंट हो गया, लेकिन क्रिमिनल प्रोसीडिंग चल रही थी, तो 482 का मामला जो है हाईकोर्ट ने मना कर दिया कि भाई हम निरस्त नहीं करेंगे। हाईकोर्ट ने यह कहा कि भाई ये हमारी बहुत ही रेयरेस्ट पावर है, हम कभी कभार इसको इस्तेमाल करते हैं, तुम्हारे केस में इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे। मामला किसके पास पहुंचा? रिपोर्टेबल जजमेंट है ये, ध्यान से सुनना, मैं आपके सामने स्क्रीन पर लेकर आता हूं। अगर आप आम आदमी भी हैं, अगर आप इस सेशन को देख रहे हैं तो भी ध्यान रखना, ये जानकारी आप तक होनी, आपके पास होनी चाहिए। मैं आपके सामने एक पीडीएफ लेकर आ रहा हूं, ठीक है, और ये पीडीएफ जो है ये देखिए, ये है नरेश वर्सेस कर्नाटका। नरेश वर्सेस कर्नाटका एकदम लेटेस्ट जजमेंट है ये, सुप्रीम कोर्ट का रिपोर्टेबल जजमेंट है, ध्यान रखना। सुप्रीम कोर्ट का 2024 का रिपोर्टेबल जजमेंट है, Naresh Kumar versus state of Karnataka. इसमें यही मामला, जो फैक्ट मैंने आपको बताया है वो फैक्ट आपको यहां पर है जो दे रखे हैं। और फाइनली देखो 1 करोड़ 1 लाख का फिगर बना था 122 की रेट से, ठीक है, वगैरह वगैरह। फिर फाइनली दोनों पार्टी के बीच में क्या हो गया, सेटलमेंट है जो हो गया। और एंड में जाके ये आप इस जजमेंट को जरूर पढ़ना, I will share it, ठीक है, कहां पे शेयर करूंगा मैंने आपको पहले ही बता दिया। इसमें उन्होंने पुराने जजमेंट का भी जिक्र किया। और फाइनली आ जाओ, ये देखो मार्च 12 2024, आज क्या तारीख है, आज तारीख है 13 मार्च, और ये जजमेंट है 12 मार्च का, यानी कि ये जजमेंट हो सकता है आप में से कई सीनियर्स के पास में भी नहीं होगा। अब सोचो सीनियर को इंप्रेस करने का तरीका हो सकता है ये, ठीक है। तो यहां पर आपके सामने क्या हो रहा है, यहां पर आपके सामने जो सुधांशु धूलिया, धूलिया जी और प्रसन्ना पी वरिल है, उनकी बेंच ने क्या कहा यहां पे समझने की कोशिश करना। In the case at hand the dispute between the party, मैं इसको जूम आउट करूं ना, भाई छोटी छोटी आंखें हैं, ज़्यादा गहराई से देखने का प्रयास करेगी तो कुछ दिख नहीं पाएगा। नहीं, आपको नहीं कह रहा, आप, आपको मैं कैसे कह सकता हूं? हाँ जी, in the case at hand the dispute between the parties not only essential of a civil nature but in this case the dispute itself stood settled later. मतलब न केवल सिविल नेचर का ये वाद है बल्कि डिस्प्यूट तो ऑलरेडी सेटल्ड हो रखा है। As we have already discuss above, we see no criminal element here and consequently the case here is nothing but an abuse of the process. आपको पता है सेक्शन 482 सीआरपीसी की लैंग्वेज में तीन शब्द लिखे गए। पहला शब्द लिखा हुआ है क्या कि to prevent the abuse of process of court. दूसरा शब्द वहां पे लिखा हुआ है to give effect the order under CrPC. तीसरा शब्द लिखा हुआ है for the end of justice. ये तीनों शब्द आपको सीआरपीसी के सेक्शन 482 में दे रखे। हम लोग जब प्लस क्लास में या जो ये unacademy ऐप पर जो क्लास होती है उसमें स्पेसिफिकली कुछ बातों का जिक्र जरूर करते हैं और वो बातें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। आप इसको लिंक है जो कीजिएगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है आपके सामने, तो हमने किसी तरह कोई क्रिमिनल एलिमेंट है जो नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सामने वाली पार्टी ने पैसा रिकवर करने के लिए जो केस दर्ज कराया वो और कुछ भी नहीं है, एब्यूज ऑफ द प्रोसेस है। क्या है? एब्यूज ऑफ प्रोसेस है। इसीलिए अपील क्या की जाती है, अलाउ है जो की जाती है। द क्रिमिनल प्रोसीडिंग जो अराइज हुई थी आउट ऑफ एफआईआर वो स्टैंड क्वैश जो की जाती है। और इन बिटवीन उन्होंने ये भी कहा, क्या कहा, इन बिटवीन उन्होंने हाईकोर्ट के लिए बात भी कही कि हाईकोर्ट को कहीं ना कहीं जो है इस तरीके, देखो ये जजमेंट का दूसरे जजमेंट के नाम है, सरबजीत कौर पंजाब वाला मामला या फिर वैसा होल्डिंग स्टेट केरला, इसको फॉलो किया है। देखा जाए तो ये चीज कोई पहली बार नहीं आ रखी है, लेकिन कहीं कहीं जो इसको इस्तेमाल किया कि मियर ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, इस लाइन को सुन लो, mere breach of contract by one party would not attract the prosecution for criminal offence in every case. तो अगर सिंपली किसी कॉन्ट्रैक्ट का ब्रीच होता है तो सिर्फ इस आधार पे आप क्रिमिनल ऑफेंस की प्रोसीडिंग को लागू नहीं करवा सकते, क्योंकि देखो लागू करना आसान है, वही बात है, आप जाना आपके हाथ में, आना आपके हाथ में है जो नहीं है। Okay, this is called the reportable judgment Naresh versus Karnataka. अब ये वकालत वकील के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? देखो भाई 482 की हाई कोर्ट में ना कई सारी पिटिशन फाइल होती है, कई सारी अलग-अलग क्रिमिनल मामले हैं जो होते हैं। तो आप ये गांठ मान लो, जो मामला आपके पास आया है क्या उस मामले में कहीं उसका नेचर सिविल का तो नहीं है? और अगर सिविल का नेचर है तो भैया तुम क्लाइंट से दबा के फीस ले सकते हो। क्लाइंट को एश्योरेंस कर लो, चिंता मत कर, अब की बार होली साथ में मनाएंगे घर पे, क्योंकि यहां पर आप अपने क्लाइंट को क्या कर सकते हो, जिता सकते हो। देखो सारा खेल नॉलेज का है, जिस बंदे को जितना जानकारी रहता है वो उतना ही परफॉर्म है जो कर पाता है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में है जो रखनी है। क्रिमिनल केस में सेटलमेंट नहीं हुआ है, सिविल मामले में सेटलमेंट हो गया था और सिविल ब्रीच के मामले को जबरदस्ती क्रिमिनल में कन्वर्ट किया गया। इसलिए कह रहा हूं कि पीडीएफ में शेयर करूंगा, बस आपको एक चैनल है linking law tansukh sir, उससे कनेक्टेड है जो रहना है।
तो ये मामला यहाँ पर आया, मुझे लगा आपके साथ में आपके बीच में इसको डिस्कस है जो करना चाहिए। That's why आज के इस डेली कानूनी अपडेट में मैंने आपको इसको शेयर है जो करवाया है। तो लोग आजकल सिविल केस में भी क्रिमिनल मामला दर्ज करवा देते हैं और ये आज के समय की सच्चाई है, ये आज के समय की हकीकत है, है ना। क्योंकि पता है क्यों भी कर, ऐसा करते भी क्यों है? क्योंकि दो बातें, नंबर वन उनको बदला लेना होता है और नंबर टू क्रिमिनल केस दर्ज कराने में पैसा नहीं लगता। क्रिमिनल केस दर्ज करवाने में पैसा नहीं लगता, सिविल में स्टाम्प फी पे करनी पड़ती है, कोर्ट फी पे करनी पड़ती है। ओके, तो ये बात थी जो आपके सामने आज मैंने डिस्कस है जो की है। इससे पहले मैं आपको आज की आखिरी खबर सुनाऊं, मैं आपको दो बातें बता देता हूं। पहली बात तो ये कि अभी एक आपके पास अच्छा अपॉर्चुनिटी है। ये जिस तरीके से मैं पढ़ाता हूं ना ये दिल्ली कानूनी अपडेट को, इसी तरीके से मैं ये जो कानून के बेर एक्ट हैं, कानून के जो कानूनी बेर एक्ट हैं, इनको हम क्या करते हैं जुडिशियल कोर्सेज के अंदर डील है जो करते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको कानून की किताबों की पढ़ाई करनी है, जुडिशियल कोर्स की तैयारी करनी है, देन मोस्ट वेलकम. कल मॉर्निंग से यानी कि आपके 14 मार्च से एक रेगुलर सेगमेंट स्टार्ट कर रहा हूँ 12 मंथ का unacademy ऐप पर। 15 तारीख से एपीपी का स्पेशल सेगमेंट स्टार्ट होगा सिंपली 499 पे। तो you can take benefit of it. और अभी आपको मार्च का unacademy वाला बेनिफिट मिल जाएगा। देखो भाई, मंथ मंथ क्या ईयर एंड है, हर कॉर्पोरेट जो है लास्ट मंथ में रेवेन्यू करना चाहता है। सीधी सी बात बता रहा हूँ, बढ़िया ऑफर है। मार्च के बाद अप्रैल में शायद ऐसा मौका ना मिले, तो you can take benefit of it. यहाँ पर 56,000 के अंदर 24 मंथ, यानी कि साल भर की जुडिशरी की तैयारी सिर्फ 28। अगर आप इसको महीने में डिवाइड करोगे तो it will becomes 2000 rupees per month for judicial preparation. और ये बात तैयार है कि क्वालिटी में तो कोई कॉम्प्रोमाइज ना पहले किया है ना आप करेंगे। ओके जी, तो ये आपके पास अच्छा मौका है। आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर इसका लिंक है जो दे रखा है। दो तरह के सेगमेंट होते हैं, आइकॉनिक और प्लस। प्लस में और आइकॉनिक में टीचिंग सेम है, आइकॉनिक में कुछ बातें एक्स्ट्रा हैं जो होती है। ठीक है जी, तो ये आपके सामने एक इंपॉर्टेंट बात है। लिंकिंग बेयर एक्ट आपको लिंकिंग बेयर एक्ट कह दो, लिंकिंग चार्ट्स कह दो, पेपराथन बुकलेट कह दो, सिर्फ एक ही जगह पे मिलती है और जगह का नाम है linking laws डॉट कॉम, और कहीं नहीं मिलती। ठीक है, नाउ आगे मूव ऑन है जो करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, बात आई है एडवर्टाइजमेंट की, तो एडवर्टाइजमेंट का जिक्र भी कर लेते हैं। यहाँ पे जानकारी है सर, कोई दिक्कत नहीं है, सेल्फ स्टडी भी करो, यूट्यूब पे ये क्लासेस भी फ्री चल रही है और भी कहीं चलेगी। अब आ जाइए लास्ट मामले पे, और ये चीज आपके लिए एक नई है, आपको शायद जानकारी है कि नहीं है। एक शब्द है चक्षु। चक्षु बेसिकली पर्यायवाची शब्द होता है किसका? पर्यायवाची शब्द होता है किसका? आंखों का। ठीक है, जो आंखें होती है ना उसको, उसका एक पर्यायवाची शब्द होता है चक्षु। देखो दुनिया क्या करती है पता है, दुनिया आपकी अच्छी चीज के लिए कभी तारीफ करे ना करे, जो चीज में उनको कॉमर्शियल एलिमेंट दिखता है फटाक से कमेंट करेगी। या ऐसा होता है। और आदत डाल दो, बुढ़ापे तक इसी दुनिया के अंदर जीना है और इसी तरीके से हर चीज को सहना है। अच्छाई की कदर कम होगी और कॉमर्शियल एलिमेंट दिख गया उसकी तुरंत पहली बात है सामने आ जाए। जैसे मैं आपको बताऊं, कल एक बात आया था, आपको पता है जहां क्या नाम तो उसका शाहजहां के बारे में एक पॉइंट आया था। शाहजहां के पॉइंट का यार कोई ऐसा इंटेंशन ही नहीं था यार, तुम लोग ऐसे ही नाराज हो गए कि सर शाहजहां के बारे में आपने हिस्ट्री नहीं पढ़ा। अरे जो फैक्ट था आपके सामने रखा, आप चाहे तो इग्नोर कर सकते हैं उसको। Now understand क्या, चलो हमें सिर्फ लॉ से मतलब है, हमें लॉ के अलावा कुछ नहीं दिखाई देना है। धोखाधड़ी वाले फोन कॉल पर ही पल टिकी रहती चक्षु की निगाह। अब क्या है भाई ये चक्षु, अब सुनिएगा इस खबर को, ये legal update है जो आपके लिए जानना जरूरी है। साइबर अपराध, वित्तीय धोखाधड़ी जैसे मकसद से की जाने वाली जो फोन कॉल है या संदेश पर शिकंजा कसने के लिए दूरसंचार विभाग, ये जो टेलीकॉम डिपार्टमेंट है, उसने एक और इनिशिएटिव लिया है। इसके तहत किसी घटना की चक्षु पोर्टल के जरिए शिकायत की जा सकती है। मैं बड़ी ऑनेस्टी के साथ आपको बताना चाहता हूं, आज के सेशन से पहले मुझे भी चक्षु पोर्टल के बारे में जानकारी नहीं थी। कई बार आप लोगों को जो है ना कुछ बताने के लिए कुछ रिसर्च करते, रिसर्च के तहत कुछ नई जानकारी मिलती है। तो आज मैं लाइव आपके सामने इस खबर को क्या करने वाला हूं, डील है जो करने वाला हूं। चलो भाई यहां पे जरा सर्च करते हैं चक्षु प्लेटफॉर्म, चक्षु पोर्टल जो है सरकार का, वो क्या है। Let's see, क्या वाकई में जो खबर हमारे पास आती है तो उसका कोई इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है या नहीं है। यहां पे आपके सामने मैं देख पा रहा हूं दो वेबसाइट है, Sanchar Saathi dot G O V dot in ये ऑफिशियल वेबसाइट है, है ना। तो यहां पे जरा क्लिक करते हैं कि क्या यहां पे कुछ ऐसा है जो इस चक्षु से जुड़ा हुआ हो। Let's see, open it please. तो ये आपके डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, कौन सा विभाग है? दूरसंचार विभाग। और इसी दूरसंचार विभाग के बारे में ये बात आ रही थी कि दूरसंचार विभाग ने एक नया इनिशिएटिव लिया है। अब समझिए कि वो इनिशिएटिव है जो क्या है। तो यहां पर आपके सामने ये वेबसाइट तो हमारे बीच में आ गई, सिटीजन सेंटर हो गया वगैरह हो गया। ये जो हमने वर्ड पढ़ा था चक्षु, क्या उसके बारे में कुछ है क्या यहाँ पे? संचार क्रांति हो गया, access now, hmm citizen services report suspected. देखो यहां पे है ना ये बना हुआ है, आप नोट कर पा रहे हो, न्यू आइकन दिख रहा है न्यू का, इसमें मैंने क्लिक कर दिया, क्लिक हो भी गया। Chakshu report suspected fraud communication. तो अगर आपके पास में, अगर आपके पास में कोई भी ऐसा फ्रॉडुलेंट कॉल आता है, ध्यान से सुन लीजिए, नया नया प्लेटफॉर्म है, अगर साइबर फ्रॉड किसी के साथ भी हो रहा है तो ये जो फिजिकल पुलिस है वो हो सकता है कुछ ना कर पाए, लेकिन यहां पे फर्क है जो पड़ता है। तो समझिएगा यहां पे क्या है, यहां पर आपके सामने कि Chakshu facilitate citizen to report the suspected fraud communication.
किसी के साथ भी हो सकता है साइबर फ्रॉड, ध्यान रखना। थोड़ी सी जानकारी आपकी इज्जत बढ़ा सकती है और हो सकता है मामले के अंदर आपको हेल्प कर सकती है। If you have already lost money due to the financial fraud और are victim of cyber crime, please report at cyber crime helpline number 1930 1930 और cyber crime dot G O V dot in. Chakshu facility does not handle financial fraud और साइबर क्राइम केसेस। तो यहां पर कौन से मामले हो रहे हैं, यहां पर ऐसा कोई कम्युनिकेशन अगर ऐसा हुआ है, है ना, तो वहां पर चीजें तो चक्षु और साइबर क्राइम मैं तो कहता हूं दोनों पे डाल दूं। तो ये चीज आपके सामने है, कभी फुर्सत मिले तो इसके बारे में आप जरूर कीजिएगा। जैसे how you receive the communication, कि भाई आपको कोई भी फ्रॉड वाली सूचना कैसे मिली, फोन आया, मैसेज आया, क्या आया, वगैरह वगैरह, ठीक है। Selected, select the suspect fraud communication की कैटेगरी कौन कौन सी है। केवाईसी रिलेटेड कैटेगरी आया था कि भाई आपकी केवाईसी कंप्लीट करा लो। फेक कस्टमर केयर हेल्पलाइन थी, ऑनलाइन जॉब, सेक्सटॉर्शन। सेक्सटॉर्शन समझते हो? सेक्सटॉर्शन में जैसे मान लो कि आपका एक फर्जी वीडियो बना दिया, nude, semi nude, naked angle के अंदर, फिर आपको ब्लैकमेल किया जा रहा है वगैरह वगैरह, या अदर किसी एंगल से, तो ये सारा का सारा सेगमेंट है। तो किसी को कुछ कहने की जरूरत नहीं, सिंपली आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर, ये गवर्नमेंट का एक ऑफिशियल वर्जन है जो कि हेल्पफुल है और मुझे उम्मीद है कि ये कानूनी अपडेट आपके लिए यूजफुल है जो होगा। आज के सेशन को यहीं पे समाप्त है जो करता है। मैं उम्मीद करता हूं कि डेली कानूनी अपडेट की ये सीरीज आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इसको बंद मत होने देना, क्योंकि बंद होने के पीछे एक ही चीज जिम्मेदार होती है और वो होता है कि जब हम सेल्फिश हो जाते हैं, किसी अच्छी चीज को भी कहीं पर शेयर नहीं करते हैं। अगर लगता है कि ये प्रयास, क्योंकि देखो एक एपिसोड बनाने में कम से कम, कम से कम 2-3 घंटे का समय इन्वेस्ट होता है और उससे पहले मेरी कंटेंट टीम भी अपना टाइम इन्वेस्ट करती है, फिल्टर की जाती है कई सारी न्यूज़, उनमें से सेलेक्टिव न्यूज़ को मैं आपके बीच में लेकर आता हूं। तो if you find it appropriate so let the daily क़ानूनी अपडेट सर्वाइव। अब मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं कि आपको किस तरीके से इसे डील करना है। कल मॉर्निंग 9:30 बजे जो Rajasthan and UP का जुडिशियल रेगुलर बैच है that will be start 9:30। और ये जो मैंने आपको न्यूज़ बताई है इसके जजमेंट पीडीएफ के लिए linking laws tansukh sir Telegram channel से कनेक्ट हो जाइएगा। बाकी मस्त रहो, बढ़िया रहो, कानून के साथ अपडेट रहो। सो डेली कानून अपडेट कंटिन्यू रहेगा। Thank you so much, good night, love you all, respect you all.